सरकार पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रही है, जहां पर एस टी एफ के रडार पर एक हजार पांच सौ इकतालीस अपराधी है और सड़सठ जिलों में तेईस, पच्चीस, तीस और इकतीस अगस्त को परीक्षा होगी। और आपको बता दें कि यूपी पुलिस के रिक्त साठ हजार दो सौ चवालीस आरक्षी पदों के लिए परीक्षा, तो पुलिस भर्ती के चयन के लिए एक हजार एक सौ चौवन केंद्रों पर होगी परीक्षा। अड़तालीस लाख से ज्यादा अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल होंगे। सुरक्षा के लिए पुख्ता इंतजामात किए गए हैं। पेपर लीक और सॉल्वर गैंग के गतिविधियों पर भी विशेष नजर बनी हुई है। तो ये बड़ी जानकारी इस वक्त की आपको दे रहे हैं, जहां पर योगी सरकार पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रही है। सुरक्षा के लिए भी पुख्ता इंतजामात किए गए हैं और सड़सठ जिलों में तेईस, पच्चीस, तीस, इकतीस अगस्त को ये परीक्षा होने जा रही है। यूपी पुलिस के खाली पड़े साठ हजार दो सौ चवालीस आरक्षी पदों के लिए ये परीक्षा होगी। तो पुलिस भर्ती के चयन के लिए एक हजार एक सौ चौवन केंद्रों पर यह परीक्षा होने जा रही है। तो योगी सरकार इन परीक्षाओं के मद्देनजर पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रही है। ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। एस टी एफ के रडार पर एक हजार पाँच सौ इकतालीस अपराधी हैं और सड़सठ जिलों में तेईस, पच्चीस, तीस और इकतीस अगस्त को परीक्षा होगी। तो यूपी पुलिस के खाली पड़े साठ हजार दो सौ चवालीस आरक्षी पदों पर यह परीक्षा होने जा रही है। तो पुलिस भर्ती परीक्षा को लेकर योगी सरकार पूरी तरह से मुस्तैद है और एस टी एफ के रडार पर एक हजार पाँच सौ इकतालीस अपराधी हैं। और ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ संवाददाता अभिषेक जुड़ चुके हैं। अभिषेक, देखिए पुलिस भर्ती परीक्षा होने जा रही है और योगी सरकार की ओर से क्या कुछ तैयारियां की गई हैं, किस तरह से योगी सरकार मुस्तैद नजर आ रही है?
बिल्कुल, पुलिस भर्ती परीक्षा की शुचिता को बरकरार रखने के लिए और पूरी तरह परीक्षा पारदर्शी तरीके से हो, अभ्यर्थियों का भविष्य को पूरी तरह ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पूरी तरह कटिबद्ध हैं कि इस तरह की महत्वपूर्ण परीक्षाओं में अगर कोई भी शक और शुबा होता है तो न सिर्फ परीक्षा दोबारा करवाई जाती है, बल्कि उत्तर प्रदेश एकमात्र ऐसा राज्य है जहां पर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को भी इस तरह की परीक्षा का हिस्सा बनाया गया है।
हम्म
ये पहली बार है कि एस टी एफ को भी इस परीक्षा का हिस्सा बनाया गया है। एस टी एफ भी नोडल एजेंसी की तरह इस पूरी परीक्षा में हिस्सा ले रही है। एक एक बारीक से बारीक जानकारियां एस टी एफ से होते हुए आगे पहुंच रही हैं, चाहे वो कहाँ पेपर छपेंगे से लेकर सेंटर्स अलॉटमेंट से लेकर टीचर्स के अलॉटमेंट तक।
हम्म
तो सीधे तौर पर कहा जाए तो बहुत बारीकी से इस परीक्षा को कराया जा रहा है। और क्योंकि इससे पहले इस परीक्षा को लेकर कई सारी बातें थी या फिर उत्तर प्रदेश में परीक्षाओं को लेकर जो बातें हो रही थी उस पर पूरी तरह पूर्ण विराम लगाने के लिए साथ ही साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उन नकल माफियाओं की भी कमर तोड़ने के लिए एक ऐसा कानून शुरू कर दिया उत्तर प्रदेश में, या कहा जाए उसको वजूद में ला रहे हैं, जिससे इस तरह की परीक्षाओं में अगर किसी तरह भी कोई नकल माफिया या कोई सिंडिकेट या कोई गैंग कहीं से भी अगर कामयाब भी होता है तो उस पूरे राजस्व का, यानी उस परीक्षा में जिन भी अभ्यर्थियों की गाड़ी कमाई के पैसे से फॉर्म खरीदा गया, जो भी राजस्व की हानि हुई परीक्षा में, उसका एक एक पाई वसूला जाएगा इस तरह की गैंग से।
जी
अक्सर ऐसा होता है कि गैंग के लोग भले ही मामलों में पकड़े जाते हैं, जेल में बंद होते हैं, लेकिन उनकी काली कमाई से बना हुआ साम्राज्य बाहर बाकी गैंग के लोग चलाते हैं।
जी
अब ऐसा नहीं हो पाएगा। जी
अभिषेक, जिस तरह से आपने भी बताया कि पुलिस परीक्षा में इस बार एस टी एफ का भी अहम रोल रहने वाला है, किस तरह की जिम्मेदारी एस टी एफ को सौंपी जाएगी?
बिल्कुल, एस टी एफ पूरी तरह एक नोडल एजेंसी की तरह काम कर रही है इस पूरी सिपाही भर्ती, पुलिस भर्ती परीक्षा में। और सीधे तौर पर कहा जाए तो हर एक एंगल पर, यानी पेपर के क्लस्टरिंग से लेकर, पेपर के छपने से लेकर, पेपर के आने से लेकर, सेंटर्स तक पहुंचने से लेकर, अभ्यर्थियों तक पेपर पहुंचने से लेकर, और क्लासरूम के अंदर इंटीग्रेशन से लेकर, चाहे वो कैमरों के जरिए हो, वॉइस इंटीग्रेशन सिस्टम हो, टेक्निकल डिवाइसेस का इस्तेमाल किया जा रहा हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का डिटेक्शन के लिए इस्तेमाल किया जा रहा हो।
हम्म
कई बार मुन्ना भाई, अगर पेपर लीक नहीं होता तो मुन्ना भाई कई इस तरह के एग्जामों में बैठकर बाकियों को सॉल्वर की तरह बैठकर सॉल्वर्स पहुंचकर वहां पर एग्जाम पास कराने की कोशिश करते हैं। तो इसके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी इस्तेमाल किया जा रहा है।
जी
ए आई कनेक्टेड कैमराज मौजूद होंगे सेंटर्स के अंदर, जो सीधे पकड़ पाएंगे कि ये वही शख्स है कि नहीं जिसका फोटो एडमिट कार्ड पर है। तो इस तरह की हाईटेक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है। साथ ही साथ एस टी एफ भी अपने पूरी तरह मुखबिर और सूचना तंत्र का इस्तेमाल करके हर एक मोड़ पर पूरी परीक्षा को संपादित कराने के लिए मौजूद रहेगी।
हम्म
जी।
बिल्कुल, पुलिस भर्ती परीक्षा को लेकर योगी सरकार पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रही है। अभिषेक, आप बने रहिए हमारे साथ, आपसे आगे भी जानकारी लेंगे। और अगली बड़ी खबर का रुख करेंगे। योगी सरकार का उत्साह लगातार बढ़ता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि रियल एस्टेट में यूपी की लंबी छलांग है। उत्तर प्रदेश ने लक्ष्य को पार किया है। कृषि, खनन, निर्माण, ट्रांसपोर्ट में भी प्रदेश सरकार आगे नजर आ रही है। तो रियल एस्टेट में यूपी की लंबी छलांग देखने को मिली है। उत्तर प्रदेश ने लक्ष्य को भी पार कर दिया है। कृषि, खनन, निर्माण, ट्रांसपोर्ट में भी प्रदेश सरकार पूरी तरह से आगे है। तो उत्तर प्रदेश ने लक्ष्य को पार किया, ये बड़ी जानकारी, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो योगी सरकार का उत्साह बढ़ा है, उत्तर प्रदेश ने लक्ष्य को भी पार किया है। रियल एस्टेट में यूपी की लंबी छलांग देखी गई है। अब लखनऊ।